Hello friends and my dear students, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल NISHTHA CLASSES में। मेरा नाम है राहुल मौर्य और मैं आपको पढ़ा रहा हूँ हमारे चैनल पे reasoning. ठीक है, reasoning का जितना भी कंटेंट है, हमारा free foundation batch चल रहा है, आप सब जानते हैं, उसमें आपको बहुत वेरी वेल सीक्वेंस्ड मैनर में आपको पूरा कोर्स प्रोवाइड किया जा रहा है। आप जानते हैं कि ऐसा और कोई अदर चैनल नहीं है जहाँ पे foundation batch free of cost पढ़ाया जा रहा है, बिल्कुल फ्री में, ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन। ठीक है, तो जो मेरा reasoning का free foundation batch है उसमें मैं दो टॉपिक्स कवर करा चुका हूँ। पहले मैंने अल्फाबेट टेस्ट पढ़ाया था और उसके बाद मैंने coding decoding के दो सेशंस लिए थे जिसमें मैंने आपको खूब तसल्ली से और डिटेल में coding decoding के पूरे कंसेप्ट्स पढ़ाए थे। ठीक है, सो बच्चों बात ऐसी है कि आज की क्लास में हम जो टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं उसका नाम है एनालॉजी। अगर आप लोगों ने देखा होगा कि इसकी जो वेटेज है कुछ ज़्यादा ही है, खासकर SSC and SSC related exams में। अगर आप SSC का कोई भी एग्जाम देते हैं, चाहे सीजीएल दे, स्टेनोग्राफर दे, सीपीओ दे, जेई का एग्जाम दे, तो आप देखेंगे कि एनालॉजी के जो क्वेश्चंस हैं उनकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है। तो वेटेज के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हम आज की क्लास एनालॉजी। तो देखिए क्लास, बात ऐसी है कि जो एनालॉजी है इसको हम हिंदी में समानता कहते हैं या सिमिलरिटी भी कहते हैं, पैरेललिज्म भी इसका नाम है। इसमें क्या होगा कि एक फॉर्मेट है, ठीक है, फॉर्मेट कैसा है कि आपको एक ग्रुप मिलेगा, आपको पता है जब भी reasoning में आपको ये रेशियो का साइन मिलेगा तो उसका मतलब होगा सिमिलरिटी, रिलेशन। ठीक है, तो जैसे कि यहाँ पे ये हमारे इस एनालॉजी का फॉर्मेट है, तो हमें क्या करना है, इन दोनों में जो भी रिलेशन है, इन दोनों, चाहे ये वर्ड्स हो, चाहे डिजिट्स हो, चाहे लेटर्स हो, जो भी रिलेशन है इस पेयर में हमें बिल्कुल ऐसा ही रिलेशन फाइंड आउट करना होता है अदर पेयर में। ठीक है, ये इसका फॉर्मेट है। हम जानते हैं कि टोटल सब कुछ मिला के हमारे पास फोर टाइप्स ऑफ एनालॉजी होती है। एक का नाम है GK based analogy, general knowledge based analogy. अब जनरल नॉलेज बेस्ड एनालॉजी भी दो टाइप्स की होती है। अभी जब मैं शुरू करूंगा आपको पढ़ाना तब मैं बताऊंगा कौन से दो टाइप्स की मैं बात कर रहा हूं। उसके अलावा होती है लेटर एनालॉजी। लेटर एनालॉजी में जो इंग्लिश अल्फाबेट में हमारे पास 26 लेटर्स हैं ए से लेकर जी तक, उस पर बेस्ड क्वेश्चंस होंगे, उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा अभी डिटेल में, इंट्रोडक्शन बता रहा हूं। तीसरी वैरायटी होती है हमारे पास नंबर एनालॉजी। ठीक है, नंबर एनालॉजी में डिजिट्स गिवन होंगे आपको, दोनों पेयर में डिजिट्स को ही लिंक करना होगा। और जो फोर्थ टाइप है उसको हम कहते हैं फिगर बेस्ड एनालॉजी या फिर नॉन verbal analogy. याद रखिएगा बच्चे, जब हम पहुंचेंगे फोर्थ टाइप पर तो फिगर बेस्ड एनालॉजी के क्वेश्चंस डिफरेंट हैं उन क्वेश्चंस में जिसमें बहुत सारी फिगर्स होती हैं और हमें पैटर्न ढूंढना होता है। जब इस टाइप पे पहुंचूंगा तब आपको बताऊंगा। सो ये जो हमारा चैप्टर है एनालॉजी, इसको हम टू सेशंस में कवर करेंगे। हम नहीं चाहेंगे कि एक ही सेशन को बहुत लेंथी किया जाए, बोरिंग किया जाए। तो हम क्या करेंगे, आज का हमारा जो सेशन है उसमें हम GK बेस्ड एनालॉजी और लेटर एनालॉजी पूरा कवर कराऊंगा, आपको अच्छे ढंग से समझाऊंगा, सारे तरीके जितने भी पॉसिबल चीजें हैं यहाँ पे वो सब आपको पढ़ाऊंगा। और जो एनालॉजी का सेकंड सेशन होगा उसमें मैं आपको वो कवर कराऊंगा नंबर एनालॉजी और फिगर बेस्ड एनालॉजी, ठीक है। सो हम शुरू करते हैं फटाफट से। देखिए जो GK बेस्ड एनालॉजी है इसमें दो तरह के क्वेश्चंस होते हैं, मैंने मेंशन कर रखा है यहाँ पे आपके सामने। एक होते हैं questions based on day to day life. ये जो क्वेश्चंस होते हैं इन क्वेश्चंस को आप पढ़ाई नहीं कर सकते, आप प्रिपेयर नहीं कर सकते इनके लिए। ये क्वेश्चंस आपको ऑन द स्पॉट एग्जाम में आते होंगे तो आते होंगे, नहीं आते होंगे तो नहीं आते होंगे, सीधी सिंपल सी बात है। देखो जैसे मैं ना कुछ एक जनरल से क्वेश्चन लिखता हूं, जैसे मान लीजिए मैंने एक क्वेश्चन लिखा, ठीक है, सपोज मैंने एक क्वेश्चन लिखा, मैंने कहा gun is related to bullet, और फिर मैंने आपसे पूछा how is chimney related to. तो आप खुद देखिए ये जो क्वेश्चन है इसकी आप पढ़ाई थोड़ी करते हो कि गन से बुलेट निकलता है तो चिमनी से स्मोक निकलता है, ये क्या है, बिल्कुल जनरल सा क्वेश्चन है। ऐसे ही एक और क्वेश्चन देखो, अगर सपोज मैं आपसे कहता हूं, जस्ट अ मिनट, ठीक है, अगर मैं आपसे कहता हूं कि fuel, fuel is related to engine, तो how is food related to. अब हम जानते हैं कि जो फ्यूल है वो इंजन में पुटअप किया जाता है, डाला जाता है इंजन में, तो यहाँ पे फूड कहाँ डाला जाता है, जनरली फूड स्टमक में डाला जाता है, स्टमक में भेजा जाता है, ठीक है। अगर यहाँ होता फ्यूल का कनेक्शन कार है या व्हीकल है तो फूड का कनेक्शन हम ह्यूमन या बॉडी से करते, ठीक है। वैसे ही एक लास्ट एग्जाम्पल और सुन लो। सपोज मैंने लिखा doctor is related to nurse और पूछा how is inspector related to, तो डॉक्टर का रिलेशन नर्स से है तो इंस्पेक्टर का रिलेशन किससे हो जाएगा, Constable से हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा हिंदू रिलेटेड टू टेम्पल तो मुस्लिम रिलेटेड टू मॉस्क आ जाएगा। मैंने लिखा ट्री रिलेटेड टू फ्रूट्स तो एनिमल रिलेटेड टू मीट आ जाएगा। मैंने लिखा अर्थ रिलेटेड टू प्लेनेट तो सन रिलेटेड टू स्टार आ जाएगा। ये जितने भी क्वेश्चन हैं ये क्वेश्चंस हमारी अपब्रिंगिंग का पार्ट हैं, इन क्वेश्चंस की हम तैयारी नहीं कर सकते, सीधी सिंपल सी बात है, क्योंकि जनरल है और एक्चुअल में जनरल है, हमारी अपब्रिंगिंग में जो भी चीजें हमने पढ़ी सीखी उनका पार्ट है। पर जो दूसरा ग्रुप है जिसको कहते हैं question based on static GK, तो देखो जो स्टैटिक GK है ना, स्टैटिक GK का मतलब होता है वो GK जो नियर पास्ट में ना बदली गई है और जिसके नियर फ्यूचर में ना बदले जाने का स्कोप है। जैसे कि कंट्री कैपिटल हो गया, कंट्री करेंसी हो गया, एसआई यूनिट्स हो गए। अब देखो जैसे एसआई यूनिट्स हैं, रेजिस्टेंस की ओम है, करंट की एम्पियर है, आप जानते हैं कि कई सालों से यही चलती आ रही हैं और आने वाले फ्यूचर में भी यही चलेंगी। वैसे इंडिविजुअल एक इंडिविजुअल है, उसके ग्रुप का नाम है। वैसे पर्सन है, और उसके झुंड का नाम है। वैसे ही यंग वन है, ठीक है, एनिमल एंड यंग वन। ये जो चीजें हैं ना बच्चे पर्टिकुलर ग्रुप से बिलोंग करती हैं। जैसे इसमें कुछ बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुप्स हैं जो मैं आपको अभी के अभी बताऊंगा just in few minutes, but फिर भी आप एक बार जरा थोड़ा सा डिफरेंस देखो। जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखता हूं plant is related to botany और फिर मैं यहां पे लिखता हूं एनिमल, तो सीधी बात है ये जो ग्रुप है इस ग्रुप का नाम है सब्जेक्ट और स्टडी। पौधों की पढ़ाई को बॉटनी कहते हैं तो एनिमल की पढ़ाई को जूलॉजी कहते हैं। तो मैंने कहा इसका आंसर हो जाएगा हमारा जूलॉजी। तो ये कौन सा ग्रुप हो गया? सब्जेक्ट और स्टडी। वैसे ही सपोज अगर मैंने लिखा milk is related to lactometer, ठीक है, हम प्योरिटी ऑफ मिल्क मेजर करते हैं किससे? लैक्टोमीटर से। तो मैं तुरंत समझ गया कि ये जो ग्रुप है ये तो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स का ग्रुप है, फिजिक्स में प्रॉपर एक ग्रुप है मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स। तो यहाँ पे अगर सपोज लिखा आता है हाइट, तो हाइट का आंसर मैंने प्रोवाइड किया, ऑल्टीट्यूड से बना है ये ऑल्टीमीटर। तो मैं आपको सिर्फ और सिर्फ इतना समझाना चाह रहा हूं कि जो स्टैटिक GK के क्वेश्चंस होंगे ये हम कवर कर सकते हैं, क्योंकि स्टैटिक GK में कोई ना कोई पर्टिकुलर ग्रुप होता है। जैसे सुनो, कंट्री करेंसी हो गया, कंट्री कैपिटल हो गया, एनिमल यंग वन हो गया, एनिमल और उसकी साउंड हो गई, वैसे ही कीपिंग प्लेसेस हो गए, उसके अलावा वर्कर और उसके टूल का नाम हो गया, वैसे मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हो गए। तो हम क्या करेंगे, ये सारे ग्रुप्स हम पढ़ेंगे। ऐप पर मैं आपको एनालॉजी की पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा, वहां पे जाके आप देखिएगा कि आपको अच्छा खासा स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा। उस स्टडी मटेरियल में जितने भी ग्रुप्स मैंने कवर किए हैं हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल, आप सिर्फ उतने ही ग्रुप्स पढ़ लीजिएगा। उसके अलावा मैं आपको नंबर एनालॉजी, Letter Analogy की भी पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा फॉर प्रैक्टिस, ठीक है। सो आपको क्या करना है, इन ग्रुप्स को आप जब पढ़ेंगे ये आपको जीएस की सेक्शन में भी हेल्प करेंगे और ये आपको एनालॉजी में, reasoning में तो हेल्प करेंगे ही करेंगे। और ये जो क्वेश्चन है डे टू डे लाइफ के, इनका आप कुछ नहीं कर सकते, ये ऑन द स्पॉट आते होंगे तो आते होंगे, ठीक है। जैसे देखो मैंने क्वेश्चंस कुछ लिखे हैं, ये वो क्वेश्चंस हैं जो कभी ना कभी किसी ना किसी एग्जाम का हिस्सा बने हैं, ठीक है। जैसे यहां पर आपके सामने क्वेश्चन मेंशन है, फर्स्ट वाला क्वेश्चन कि coal is related to heat, ठीक है। जनरली कोल से क्या मिलती है? हीट मिलती है हमें, ठीक है। तो वैक्स क्या है? वैक्स किस चीज के लिए यूज होता है? जनरली कैंडल्स बनती है, लाइट प्रोवाइड करने के लिए यूज होता है। लिखा है squint related to eyes, Hindi में भी मेंशन है, तो स्क्वीज का कनेक्शन किससे हो जाएगा? हैंड से हो जाएगा। वैसे देखो जो टी है, टी कहाँ पुटअप की जाती है? कप में। तो वैसे टोबैको कहाँ डाला जाता है? हुक्के में डाला जाता है। वैसे जो मैंगो है, मैंगो क्या है? एक फल है। आम क्या है? एक फल है। पोटैटो क्या है? पोटैटो एक मॉडिफाइड स्टेम है। ध्यान रखना, कुछ मॉडिफाइड स्टेम्स होती हैं, कुछ मॉडिफाइड रूट्स होती हैं। जैसे कैरेट और रेडिश मॉडिफाइड रूट्स आती हैं, पोटैटो, टर्मरिक, जिंजर, ये सब मॉडिफाइड स्टेम्स का पार्ट बनती हैं। अब देखो आप, एक और कुछ क्वेश्चंस और देखो। देखो जैसे लायन का रिलेशन है डियर, जनरली क्या है कि लायन शिकार करता है डियर का, वैसे मोंगोस किसका शिकार करता है? सांप का करता है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है मॉथ। अब मॉथ क्या है? एक इंसेक्ट है, कैटेगरी है। देखा आपने छोटे छोटे कीट से होते हैं, लाइट के पास बारिश के दौरान आते हैं। वैसे माउस क्या है? माउस एक रोडेंट है, ठीक है। रोडेंट जनरली हम ऐसे प्राणियों को बोलते हैं जो अपने खाने को कुतर के खाते हैं, ठीक है, आगे वाले दो दांतों की मदद से। ऑक्सीजन क्या है? अगर ऑक्सीजन मिलेगा तो ही कोई चीज जलेगी, बर्न होगी। और कार्बन डाइऑक्साइड क्या है? बुझाने के काम आता है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड डाल दोगे तो ऑक्सीजन कम हो जाएगा। और फायर एक्सटिंग्विशर्स में हम क्या यूज करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड यूज करते हैं। वैसे ही मैथमेटिक्स में क्या होते हैं? लॉजिक होते हैं। साइंस में क्या होते हैं? एक्सपेरिमेंट्स होते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ जितने क्वेश्चंस हैं वो कहीं ना कहीं जनरल ही हैं, ठीक है। मदर, किलर ऑफ मदर, मात हत्या, मैट्रिसाइड, तो होमिसाइड किसे बोलते हैं? मानव हत्या को, ठीक है। ये कुछ मैट्रिसाइड जैसे पैट्रिसाइड, किलिंग ऑफ फादर हो गया, ठीक है, फ्रेट्रिसाइड, किलिंग ऑफ ब्रदर हो गया, इस ढंग से। सो देखो ये मैंने यहाँ पे जितने क्वेश्चंस लिखे थे ये जनरल थे। अब इसके बाद के जो क्वेश्चंस हैं वो होंगे स्टैटिक GK के। यहाँ पे मैंने स्टैटिक GK के कई सारे क्वेश्चंस कवर किए हैं आपको समझाने के लिए। मैंने कोशिश की है हर एक इंपॉर्टेंट ग्रुप का एक क्वेश्चन यहाँ पे लिखकर आपको ये कन्वे करना कि जितने ग्रुप्स अभी की क्लास में मैं कवर करूंगा कम से कम आपको इतने ग्रुप्स की पढ़ाई करनी है। कहाँ से करनी है? जो पीडीएफ में प्रोवाइड करूंगा उसमें हमारी ऐप के ऊपर, निष्ठा ऐप के ऊपर जो पीडीएफ मिलेगी आपको, उसमें आपको जितने ग्रुप्स मिलेंगे हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल में आप सिर्फ उतने ग्रुप्स पढ़ लीजिएगा, ठीक है। वो जैसे यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, India is related to New Delhi. तुम जानते हैं कौन सा ग्रुप है? ये ग्रुप है कंट्री और कैपिटल का। अभी कैपिटल क्या होंगी? सिर्फ लिमिटेड और डेवलप्ड कंट्रीज की पता होंगी, अनडेवलप्ड कंट्रीज की कैपिटल अभी पता नहीं होंगी, या कह लीजिए नॉन फेमस कंट्रीज की नहीं पता होंगी। तो इस ग्रुप को पढ़ेंगे तो इंपॉर्टेंट कंट्रीज की कैपिटल कवर हो जाएंगे। तो ऑस्ट्रेलिया की आ जाएगी कैनबेरा, ठीक है। <coughs> यूएसए की करेंसी क्या है? डॉलर। तो ये ग्रुप क्या हो गया? कंट्री कैपिटल। ये ग्रुप हो गया कंट्री करेंसी। अभी इटली क्या है? यूरो ही है उसकी करेंसी। एक नाम था, टाइम था जब लीरा नाम से वो अपने आप को डिस्टिंग्विश करते थे। ह्यूमिडिटी को मेजर, ये आगे मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स, ह्यूमिडिटी को मेजर करने का जो इंस्ट्रूमेंट है उसे हाइग्रोमीटर कहते हैं। तो वैसे ही हाइट को मेजर करने का जो इंस्ट्रूमेंट है उसे हम ऑल्टीमीटर कहते हैं। देखिए प्लांट सब्जेक्ट और स्टडी, बच्चे मैं आप सबको बता रहा हूं, जो भी बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं, जितने ग्रुप्स यहाँ पे पढ़ाने वाला हूं उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट ग्रुप है सब्जेक्ट और स्टडी।
ये ग्रुप से जीएस के क्वेश्चंस पे बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, इवन कई बार तो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी इसके क्वेश्चन पूछे गए हैं। स्टडी ऑफ कॉइन्स, ये क्वेश्चन पूछा गया था एक बार वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में, ठीक है। तो प्लांट रिलेटेड टू बॉटनी, तो किडनी रिलेटेड टू नेफ्रोलॉजी, ठीक है, नेफ्रॉन्स होते हैं किडनी में, तो उसी से बना है नेफ्रोलॉजी। लायन, नेक्स्ट ग्रुप जो है ये है इंडिविजुअल और उसके झुंड का नाम, ठीक है। तो जो लायंस हैं उनके झुंड को बोलते हैं प्राइड, वैसे ही फिश के झुंड को बोलते हैं शोल या फिर स्कूल। आपको पता है ग्रुप ऑफ हाउस को क्या कहते हैं? पार्लियामेंट कहते हैं, पार्लियामेंट, ठीक है। आप समझ सकते हैं कि पार्लियामेंट में कौन होते हैं। अब देखिए इन दोनों ग्रुप्स में क्या डिफरेंस है, जरा ध्यान से देखो। जो पहला ग्रुप है जिसपे लिखा है bird is related to nest, इसको कहते हैं ड्वेलिंग प्लेस। ड्वेलिंग प्लेस इसका मतलब होता है एक पर्सन का, पर्सन कह रहा हूं, किसी भी प्राणी का खुद का बनाया घर जहां इंसानी हस्तक्षेप ना हो, ह्यूमन डिस्टर्बेंस ना हो। और ये होता है कीपिंग प्लेस। कीपिंग प्लेस मतलब इंसानों द्वारा बनाई गई जगह उन्हें रखने के लिए। जैसे पक्षी अपना घोंसला खुद बनाते हैं, तो बीज अपना छत्ता, मधुमक्खी का छत्ता खुद बनाती हैं। बर्ड्स को जहां रखा जाता है, कुछ इंपॉर्टेंट स्पीशीज को संभाल के रखा जाता है, एक बड़ा सा पिंजरा जैसा होता है, उसको अवियरी बोलते हैं। तो बीज को जहां पे पाला जाता है, ठीक है, मधुमक्खी पालन किया जाता है शहद बनाने के पर्पज से, सिर्फ एक लेटर का फर्क है, यहाँ पी है यहाँ वी है, उसे अपियरी बोलते हैं। जैसे मेरे बच्चों, अगर मैं आपसे बोलता हूं कि एनिमल इज रिलेटेड टू जंगल, तो फिश रिलेटेड टू वाटर आ जाएगा। वैसे ही अगर मैं कहता हूं animal is related to zoo, तो फिश रिलेटेड टू एक्वेरियम आ जाएगा। आई होप ये दोनों ग्रुप अच्छे ढंग से आपको समझ में आए होंगे। हम आगे बढ़ते हैं। नॉन लिविंग थिंग आ गया, कीपिंग प्लेस, ठीक है, ये हैंगर है, हैंगर जहां पे क्राफ्ट रखे जाते हैं ना एयरपोर्ट पे एक साथ लाइन से अपने अपने उसमें एरिया में, उसको हम हैंगर बोलते हैं। तो वाइन को जो रखने की जगह है उसको हम सेलर कहते हैं, ठीक है। मैं भी चाह रहा हूँ मेरे घर पे बनवाऊँ, मेरे पापा अलाउ नहीं कर रहे हैं, बट हो सकता है मैं बनवाऊँ, ज़्यादा शौकीन नहीं हूँ, you know, once in a while. Anyway, देखो डॉक्टर का जो वर्किंग प्लेस है उसको हम क्या कहते हैं? हॉस्पिटल, उसके कार्य करने का जो स्थान है। एक्टर को हम क्या कहते हैं? जहां पे वो कार्य करता है, फिल्म, मूवीज, ये सब नहीं होगा, स्टूडियो। याद रखना, एक्टर के कार्य करने का जो स्थान है उसे हम स्टेज कहते हैं। अगर आर्टिस्ट आएगा तो थिएटर, एक्टर आएगा तो स्टेज, इंजीनियर आएगा तो साइट। बेसिकली यहाँ पे जो इंजीनियर है, जैसे मैं भी इंजीनियर हूँ, मैंने आईटी से इंजीनियरिंग की हुई है, पर वैसे यहाँ पे डॉक्टर हॉस्पिटल है तो इंजीनियर का साइट आएगा। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जो इंजीनियर है वो सिविल इंजीनियर्स हैं, ठीक है। देखो शूज, हम कह सकते हैं कि जो मोची है कहीं ना कहीं उसी का मेन आउटपुट है शूज बनाना। शूज किसी भी चीज के हो, फिला के हो, प्यूमा के हो, कहीं ना कहीं बनाते तो उन्हें मोची होंगे। तो वैसे ही फिल्म जो है वो किसका आउटपुट है? फिल्म है प्रोड्यूसर का आउटपुट, ठीक है। जब ये क्वेश्चन आया था तो उसमें ऑप्शन में डायरेक्टर भी लिखा गया था, कई बच्चों ने डायरेक्टर पे टिक किया, पर याद रखो बच्चों डायरेक्टर निर्देशक होता है, वो मूवी डायरेक्ट करता है, निर्माता होता है जो फिल्म को बनाता है, जो उसमें पैसा इन्वेस्ट करता है, और वो पर्सन जो पैसा लगाएगा वही उसका मेकर कहलाएगा। जब भी आप देखते हैं ना लिखा होता है कि from the makers of Three Idiot, from the makers of that, तो इसका मतलब जिन लोगों ने उसमें पैसा इन्वेस्ट किया था उन्हीं लोगों ने इस मूवी में भी पैसा इन्वेस्ट किया है, ठीक है। अब देखो <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है surgeon is related to scalpel, ये है वर्कर और उसके टूल, उसके औजार का नाम, ठीक है। तो सर्जन जिस चीज से करता है, ऑपरेशन करता है, जिसे सिजेरियन नाइफ भी कहते हैं, उसका जनरल नेम क्या है? स्कैल्पल है। तो ब्लैक स्मिथ का मतलब होता है लोहार। अब लोग लोहार सुन के क्या समझते हैं कि जो हथौड़ा है वो हथौड़ा उसका टूल होगा, बट हथौड़ा नहीं, जो नीचे रखा होता है ना बेस, बड़ा सा लोहे का बेस, जिसके ऊपर वो डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स को शेप प्रोवाइड करता है, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम एनविल कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि जो लोहार है उसके औजार का नाम एनविल है। जैसे मूर्तिकार होता है स्कल्प्टर, उसके औजार होता है वो छोटा सा छैनी जिसको हम चीजेल कहते हैं, ठीक है। तो ये ग्रुप भी बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुप है, जैसे सब्जेक्ट स्टडी का ग्रुप, वैसे ही वर्कर और टूल का ग्रुप भी बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुप है। आगे देखो, रेजिस्टेंस के सामने हमने लिखा है ओम, ठीक है। इसका मतलब ये ग्रुप कौन सा है? एसआई यूनिट का ग्रुप है। अगर आप लोगों ने प्रीवियस ईयर के पेपर देखे होंगे तो यू विल सी 2020 के SSC का जो एग्जाम हुआ था सीजीएल का, उसमें GK की सेक्शन में बहुत सारी शिफ्ट थी जिसमें एसआई यूनिट का एक क्वेश्चन पूछा गया था और फिजिक्स की इंपॉर्टेंट इन्वेंशंस का एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये जो ग्रुप्स है ना, ये आपको जीएस के सेक्शन में भी हेल्प करते हैं, ये चीज याद रखिएगा। तो करंट की एसआई यूनिट क्या होती है? करंट की एसआई यूनिट होती है एम्पेयर, फिक्स्ड होती है, ठीक है, एसआई यूनिट। <coughs> अब अगला जो ग्रुप है हमारा, <coughs> इस अगले ग्रुप में मेंशन है कि बियर के सामने कब, तो याद रखो बियर के यंग वन को हम कहते हैं कब। जो हमारे पास बिग कैट्स हैं जैसे लायन है, टाइगर है, इनके बच्चों को भी कब कहा जाता है। बटरफ्लाई, तितली, तितली के बच्चों को कहते हैं हम कैटरपिलर, ठीक है, कैटरपिलर। वैसे ये जो ग्रुप है इसको हम कहते हैं मेल फीमेल। तो हैन के मेल का नाम है रूस्टर, तो डक के मेल का नाम है ड्रेक। अब देखिए जरा अगला क्वेश्चन, ये जो हमारा अगला क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप जरा सा ध्यान देंगे, क्यों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये एज इट इज हमारे एंट्रेंस में आया था।
कौन से एंट्रेंस में? सीपीओ एसआई के एंट्रेंस में ये क्वेश्चन बिल्कुल एज it is आया है। हॉर्स के सामने लिखी है उसकी मूवमेंट गैलप। मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो एनिमल्स हैं, एनिमल्स की कुछ थिंग्स हैं वो आपको याद करनी है, ठीक है। मैं एक मिनट का ब्रेक देके इसमें आपको एक चीज समझाता हूं। जैसे कि हॉर्स है, ठीक है। अब देखो इसके नोमेनक्लेचर पे थोड़ा सा ज्यादा ही ध्यान दिया गया है, पर कौन-कौन सी चीजें हैं जो आपको जनरली कवर करनी है उसमें आप ध्यान देना। अगर मैं हॉर्स के बारे में आपसे कहूं तो हॉर्स में जो हॉर्स की फीमेल है उसको हम कहते हैं बच्चों मेयर, ठीक है। हॉर्स का जब बेबी छोटा होता है, ठीक है, जैसे ह्यूमन में जब कोई बच्चा होता है छोटा तो उसे इन्फेंट या बेबी कहते हैं, आगे चल के लड़का सन कहलाता है, लड़की डॉटर कहलाती है। वैसे ही अगर कोई बच्चा इसका छोटा है, बिल्कुल छोटा है, एक साल से छोटा, तो वो ना फोल कहलाता है, फोल। वैसे ही जब वो बड़े होके लड़का बनता है तो वो कोल्ट कहलाता है, अगर वो फीमेल है तो वो फिली कहलाती है। तो फिली आगे चल के मेयर बनती है और कोल्ट आगे चल के हॉर्स बनते हैं। तो जो हॉर्स का जो घर है, घर है उसको हम कहते हैं स्टेबल, जिसे अस्तबल भी कहा जाता है हिंदी में। हॉर्स की जो साउंड है, आवाज है, उसको हम कहते हैं ने, जिसको हिन हिनाना भी बोलते हैं हिंदी में। वैसे ही हॉर्स की जो मूवमेंट है, चाल है, मूवमेंट, उसको हम कहते हैं गैलप। और हॉर्स की अगर गर्दन के बालों की बात की जाए, जो उसके नेक पे हेयर्स होते हैं, तो उसको हम कहते हैं मेन। सो आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा डिटेल में हॉर्स के बारे में चीज़ें बताई गई हैं। इनमें से आपको क्या-क्या करना है, जनरली जो मेन एनिमल्स हैं जो आम जिंदगी में जिनको आप जानते हो, उनका मेल फीमेल, उनका एक यंग वन, जैसे इसमें तो कैटेगरी हो गई हॉर्स, उसके बारे में कैटेगरी है, बट जनरली क्या होगा, मेल और उसका वो एनिमल और उसका यंग वन, और उसके रहने की जगह, साउंड और मूवमेंट, ये पांच चीजें तो पढ़नी पड़ेंगी। कौन सी चीज कब आ जाए आपको नहीं पता। आप कहोगे सर सब कुछ तो हो ही गया, सब कुछ नहीं हुआ, ये सेपरेट चीजें नहीं पढ़नी, बालों का नाम नहीं पढ़ना, बाकी चीजें लगभग आपको पढ़नी है मेन मेन एनिमल्स की। हम आगे बढ़ते हैं। I hope ये चीज आपको समझ में आई होगी। देखो हॉर्स गैलप है, लैम्ब को कहते हैं मेमना, बकरी का बच्चा या भेड़ का बच्चा। तो इसकी जो चाल है उसको हम कहते हैं फ्रिस्क। जिस साल ये क्वेश्चन आया था उस साल हिंदी में लिखी गई थी इसकी चाल उछल कूद। अब आप खुद सोचो ये फ्रिस्क ऐसा वर्ड है, उछल कूद ऐसी चीज है, जब तक मैं नहीं पढ़ूंगा खुद से कैसे पता चलेगा।
टच और उसकी इंटेंस फॉर्म, वर्ड और उसकी इंटेंस फॉर्म, जैसे फाइट की हो गई वॉर, किंडल की हो गई फायर, वैसे ही एंगर की हो गई रेज, ठीक है। इस रेज को हम हिंदी में आवेश भी कहते हैं, ठीक है। आवेश में आके किसी ने किसी की हत्या कर दी, बहुत ज़्यादा इंटेंस एंगर आता है ना कुछ क्षणों के लिए, जहाँ बिल्कुल नसें सी फटने लगती है इंसान की। देखिए इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, फैन के सामने लिखा है ब्लेड। फैन के सामने जो ब्लेड यहाँ पे मेंशन किया है इसको हम कहते हैं पार्ट एंड होल रिलेशनशिप। जैसे पेंसिल के लिए लेड यूज होता है, पेन के लिए निब यूज होता है, ठीक है, पार्ट एंड होल रिलेशनशिप। इसको हम कहते हैं पेयर। पेयर होता है ना, जैसे शर्ट के साथ ट्राउजर है, शूज के साथ सॉक्स है, पेंसिल के साथ इरेजर है, इनको हम कहते हैं पेयर्स। उसके बाद है फ्रॉग के सामने लिखा है क्रॉक, तो याद रखिएगा जैसे ये क्रॉक लिखा है इसको हम कहते हैं साउंड, एनिमल और उसकी साउंड। ये भी आपको इंपॉर्टेंट एनिमल्स की याद करनी है। जैसे फ्रॉग की क्रॉक है, इसको हिंदी में टरटराना कहते हैं, वैसे ही हॉर्स की जो साउंड है अभी जस्ट मैंने आपको बताया उसको कहते हैं ने, ठीक है, हिंदी में उसे हिन हिनाना कहते हैं। इसके बाद देखिए कुछ एक ग्रुप्स पेंडिंग है, ये मैंने आपको समझाया था हॉर्स का नोमेनक्लेचर की बहुत अच्छे ढंग से डिस्टिंग्विश की गई है हर चीज को। उसके बाद जो लास्ट के तीन ग्रुप बचे हैं इसको हम कहते हैं किस कैटेगरी से बिलोंग करता है, कोई भी प्राणी किस श्रेणी से बिलोंग करता है। जैसे ह्यूमंस मैमल्स हैं, क्रोकोडाइल्स रेप्टाइल्स हैं, फ्रॉग एम्फीबियंस हैं, शार्क फिश है, तोता जो है वो पक्षी है। वैसे ही बटरफ्लाई क्या है, इंसेक्ट है, और ऑस्ट्रिच क्या है, पक्षी है। बस फर्क इतना है कि जो ऑस्ट्रिच है ये फ्लाइटलेस बर्ड्स हैं, जैसे कीवी है, पेंगुइन्स है, ये उड़ नहीं सकते पर हैं ये पक्षी। जैसे बच्चों आप खुद ही सोचो कि शार्क, शार्क कह रहा हूं, ब्लू व्हेल, चमगादड़, बैट, लायन, लायनेस, और वैसे ही ह्यूमन, इन चारों में दिखने में कुछ समानता नहीं है, पर ये चारों के चारों मैमल्स हैं। मैमल्स को जो श्रेणी को साइंस ने, विज्ञान ने जैसे डिफाइन किया गया है, ये चारों उसमें फुलफिल होते हैं, इसलिए स्तनधारी यानी मैमल्स कहलाते हैं। नाइफ क्या है? नाइफ का एक्शन क्या है? कट करना। बाइनोकुलर्स का एक्शन क्या है? बाइनोकुलर्स का एक्शन है वॉच करना, देखना, ठीक है। कर्ड क्या है? कर्ड किसका आउटपुट है? बेसिकली रॉ मटेरियल क्या होता है? कर्ड का मिल्क होता है। वैसे फैब्रिक किससे बनते हैं? फैब्रिक बनते हैं यार्न से, रेशों से। सो बच्चों बात ऐसी है कि जितने इंपॉर्टेंट ग्रुप्स पॉसिबल थे वो सारे मैंने इस सेक्शन में कवर करवा दिए हैं आपको। हम जानते हैं कि कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जैसे सब्जेक्ट स्टडी हो गया, एसआई यूनिट हो गया, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हो गया, एनिमल यंग वन हो गया, वैसे वर्कर टूल हो गया। But I have try my best कि मैं सारे इंपॉर्टेंट ग्रुप्स कवर करा दूं। मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करूंगा हमारी निष्ठा ऐप पे, वहां पे जाके आप पीडीएफ में देखिएगा, हिंदी इंग्लिश दोनों फॉर्मेट में आपको मिल जाएंगे और वहां पे आप जितने ग्रुप्स मिलेंगे आप सिर्फ उतने लर्न कर लीजिएगा। ये ग्रुप्स आपको सिर्फ और सिर्फ एनालॉजी में नहीं हेल्प करेंगे, ये आपको GK के सेक्शन में भी हेल्प करेंगे और once in a while one word substitution में भी इनका क्वेश्चन आता है, ठीक है।
सो, यहाँ पर कंप्लीट होता है एनालॉजी में GK बेस्ड एनालॉजी के हमारे क्वेश्चंस, और उसमें हमने दो टाइप के क्वेश्चन पढ़े, एक स्टैटिक GK के जो किसी किसी ग्रुप का हिस्सा होते हैं, और दूसरे पढ़े डे टू डे लाइफ में जो हमारी अपब्रिंगिंग का पार्ट है, जिन्हें हम सीख नहीं सकते, पढ़ नहीं सकते, वो हमारे ब्रेन में ऑलरेडी स्टोर होते हैं, ऑन द स्पॉट हमसे होंगे तो होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। सो हम बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं हमारा नेक्स्ट पार्ट एनालॉजी का, जिसका नाम है लेटर एनालॉजी। ठीक है, देखिए अब ये जो लेटर एनालॉजी है, याद रखना, ध्यान से मेरे वर्ड सुनो। Letter analogy is nothing but a different representation of letter coding decoding. जिन भी बच्चों ने पिछला सेशन मेरा नहीं देखा है वो फटाफट से पिछले सेशन पे जाएं। coding decoding के दो लेक्चर्स अवेलेबल है हमारे चैनल पे, जस्ट इससे पिछले वाले दो वीडियोस, coding decoding पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में मैंने हाफ पार्ट कवर किया है जिसमें मैंने लेटर coding decoding और अल्फा न्यूमेरिक coding decoding पढ़ाया है, और पार्ट टू में मैंने remaining parts mixed letter, conditional और मैट्रिक्स coding decoding पढ़ाया है। सो जो उस चैप्टर का सबसे पहला पार्ट है लेटर coding decoding, उसमें जितने टाइप्स सिखाए हैं, जितनी वैरायटीज ऑफ coding decoding सिखाई हैं, वो सेम एज इट इज यहाँ पे यूज होने वाले हैं। कुछ भी यहाँ पे not even a single question जो आपको बाहर मिल जाए उससे जो पढ़ाया गया है, ठीक है। बस फर्क कितना है कि वहां पर लिखने का फॉर्मेट बदल जाता है। वहां पे किसी क्वेश्चन को कहते हैं, जैसे सपोज मैंने लिखा कि if Rahul is coded as, इस ढंग से क्वेश्चन लिख देते हैं, Rahul is coded as, code लिख दिया इसका, सपोज यहां लिख दिया टी, यहां लिख दिया जी, यहां लिख दिया जे, यहां लिख दिया टी, यहां लिख दिया एन। पूछा so how Singh would be coded, ठीक है, how Singh will be coded. तो हम क्या करते हैं, हम लॉजिक पहचानते हैं कि राहुल को किस लॉजिक से कोड किया था, तो सिंह को भी उसी लॉजिक से कोड करेंगे। सो हम अगर इस सिंपल से क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं तो हमें दिखता है आर एटीन पर है, ये ट्वेंटी पर है तो प्लस टू किया है, ये वन पर है, ये छब्बीस पर है तो माइनस वन के, ऑब्वियसली प्लस पच्चीस तो नहीं सोचेंगे। जिन बच्चों को लेटर्स के एडिशन सब्ट्रैक्शन में भी दिक्कत है वो उससे पिछला वीडियो देखो अल्फाबेट टेस्ट का, वहां पे मैंने अच्छे ढंग से एडिशन सब्ट्रैक्शन सिखाई है। एंड मार्क माय वर्ड्स, जो भी बच्चे लेटर्स की नंबरिंग याद नहीं करेंगे वो reasoning में कभी अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे। कभी ये ना सोचे कि ए बी सी डी जाके लिख लेंगे और वहां देख देख के कर लेंगे, इससे बहुत लॉस होगा। हर सेशन में बताता हूँ ये बात मैं। सो उसके बाद देखा एच के साथ जे है तो ये प्लस टू है, मैंने कहा यू के साथ टी है माइनस वन है, एल के साथ एन है प्लस टू है। तो सिंपल सा लॉजिक है, इसे कोड करके आंसर। यही सेम क्वेश्चन एनालॉजी में कैसे बन जाएगा, जैसे कि लिखा मैंने राहुल Is related to T Z J T N. So how Singh will be coded. तो मैंने कहा कि यहाँ पे, यहाँ पे लॉजिक लग रहा है, straight forward, plus two minus one plus two minus one plus two, तो लॉजिक लगा दिया plus two minus one plus two minus one plus two, आ गया आंसर। मैं लास्ट टाइम कह रहा हूं, letter analogy is a different representation of letter coding decoding, दोनों सेम है, कॉपी पेस्ट है, कुछ भी फर्क नहीं है। अब यहां पे क्वेश्चन है हमारे पास, BDF, BDF is related to HIL। जब भी ये साइन आएगा आपकी reasoning में तो इसका मतलब होगा रिलेशन। देखो ये है 2 पर, ये है 8 पर, तो ये प्लस सिक्स हुआ है। डी से आई का बनता है जब 5 जोड़ते हैं, एफ से एल का बनता है जब 6 जोड़ते हैं। सीधा लॉजिक है, प्लस छः प्लस पाँच प्लस छः प्लस छः प्लस पाँच प्लस छः। अगर लेटर्स की नंबरिंग याद होगी तो इसी स्पीड से आंसर लिख पाएंगे। 17 से 9 माइनस आठ माइनस आठ माइनस आठ। अब चेक कर लो, 20 से 12 माइनस आठ, 21 से 13 माइनस आठ। अब b माइनस आठ का मतलब है b माइनस आठ मतलब टू माइनस आठ, टू माइनस आठ मतलब माइनस छः, माइनस छः मतलब छब्बीस माइनस छः, दैट इज टी। ठीक है, इस पे कमांड कर लेना माइनस पे। एफ माइनस आठ मतलब minus two, that is X, minus three, ठीक है, ई माइनस आठ मतलब माइनस थ्री, दैट इज डब्ल्यू। अगला देखो, ए से बी बनता है जब प्लस वन होता है, ई से जी बनता है जब प्लस टू होता है, एच से के बनता है जब प्लस थ्री होता है, एन से आर बनता है जब प्लस फोर होता है। Straight forward logic, plus one plus two plus three plus four, plus one plus two plus three plus four. Q से टी बनता है जब 3 जोड़ते हैं, पी से यू बनता है जब 5 जुड़ता है, आर से डब्ल्यू बनता है जब 5 जुड़ता है, एस से वी बनता है जब 3 जुड़ता है। तो फर्स्ट और लास्ट में प्लस थ्री और जो अगले बीच वाले हैं उन्हें प्लस पांच, प्लस थ्री प्लस पांच, बीच में प्लस पांच, फिर प्लस थ्री, आ गया आंसर। ठीक है, इन क्वेश्चन को आप क्या कीजिएगा, इसमें एक छोटी सी करेक्शन अभी बता दूं पहले ही। ये ना बच्चे के है, के, ये है के के एफ सी। तो आप क्या कर सकते हैं, वीडियो को पॉज करके 2 मिनट का टाइम लेके इन चारों क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की कोशिश करें। फिलहाल मैं सॉल्व करा रहा हूं, जरूर पॉज करके अटेम्प्ट करने की कोशिश करें। अब देखिए ये है सी, सी के सामने है एक्स। अगर मैं देखूंगा सी से एक्स, एफ से यू, तो ये कोई सीक्वेंस नहीं बनेगा, बट ये बहुत आसान है। जिन भी बच्चों ने coding decoding पढ़ा है उनको ये बहुत मक्खन लगेगा क्वेश्चन, क्योंकि किसका है, ऑपोजिट पेयर का क्वेश्चन है। ऑपोजिट पेयर मतलब जैसे सी स्टार्टिंग से तीन पे आता है, एक्स एंडिंग से तीसरे स्थान पे आता है, तो these two letters are opposite to each other. और मैंने आपको बताया था कि ऑपोजिट लेटर्स पहचानने का बहुत सिंपल तरीका है, अंग्रेजी वर्णमाला के ऐसे कोई भी दो अक्षर जो आपस में एक दूसरे के विपरीत अक्षरों का जोड़ा बनाते हैं, उनका साधारण एडिशन, प्लेन एडिशन हमेशा 27 होगा। सी किस पे है? तीन पे है। एक्स किस पे है? 24 पे है। 27 बना, 6 है, 21 है, 27, 9 है, 18 है, 27, 12 है, 15 है, 27। ठीक है, कोई भी दो लेटर्स अंग्रेजी वर्णमाला के अगर वो एक दूसरे के विपरीत हैं तो उनका प्लेन एडिशन 27 बनता है। अब देखो कितनी जल्दी होता है। वी है तो 27 के लिए ई की जरूरत, आई है तो आर की, आई की, जी की, जी की। बहुत स्पीड में होगा, ठीक है काम। अब देखो सिक्स में कैसे किया है, एच और ई को रिवर्स करके लिख दिया ई एच, एल और पी को रिवर्स करके लिख दिया पी एल। तो मैंने इसको लिखा O Y R U. Second last question देखो, एल के साथ अगर मैं यहाँ पे कनेक्शन ढूंढता हूं तो मुझे के के साथ दिखेगा माइनस वन, ओ का माइनस वन एन, जी का माइनस वन एफ, आई का माइनस वन एच, सी का माइनस वन बी। मैंने आप सबको समझाया है, फिर से बता रहा हूं, फर्स्ट लेटर के साथ फर्स्ट कोड को लिंक करना जितना नॉर्मल है उतना ही नॉर्मल है फर्स्ट लेटर को लास्ट कोड से लिंक करना। तो यहाँ पे सीधा सीक्वेंस है माइनस वन का लास्ट के साथ, तो C minus one is B, L minus one is K, E minus one is D, R minus one is Q, K minus one is J. तो ये बन जाएगा इसका आंसर। ये जो लास्ट क्वेश्चन है इसको जरूर ट्राई करो, जरूर। फिलहाल मैं सॉल्व करा रहा हूं, आप पक्का ट्राई करना। देखो ये है 11, 12, 15 और 13, ये है 11, 11, 6 और 3। देखो 13 से 11 बन रहा है माइनस टू होकर, 15 से 11 बन रहा है माइनस फोर होकर। तो यहाँ लॉजिक है minus two, minus four, minus six, minus eight, ठीक। तो यहाँ पर T minus two, R minus four L, R minus six L, minus eight F, तो आर डबल एल एफ, ये बन गया हमारा आंसर, ठीक है। सो इस क्वेश्चन के साथ जैसा कि मैंने आपसे शुरुआत में कहा था कि आज हम दो पार्ट्स पढ़ेंगे, GK बेस्ड एनालॉजी और लेटर एनालॉजी, ये दोनों कवर होते हैं। नेक्स्ट सेशन में हम रिमेनिंग टू पार्ट्स पढ़ेंगे, नंबर एनालॉजी और नॉन verbal analogy. वो सेशन भी ज़रूर देखना क्योंकि उसमें मैं नंबर एनालॉजी के बहुत सारे different different variety of questions आपको कवर कराने वाला हूँ। सो आज की क्लास में इतना पढ़ेंगे। जैसा कि मैंने कहा GK बेस्ड एनालॉजी के आपको कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा। Letter based analogy already cover हो चुकी है लेटर coding decoding में, उसकी प्रैक्टिस भी यहाँ पे हो गई। आज का सेशन पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें। जो भी बच्चे किसी भी दुनिया में सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं या आफ्टर ट्वेल्थ किसी अच्छे कॉलेज में जाना चाहते हैं, सीयूईटी का एंट्रेंस देना चाहते हैं, तो वहां पे भी ऐसी एलआर मिलती है। सब कुछ फ्री में पढ़ाया जा रहा है, तो एटलीस्ट इतना सपोर्ट करना बनता है। बहुत जल्दी आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट सेशन में। Thank you very much.